बाड़मेर जैसलमेर संसदीय क्षेत्र में चुनाव अब रोचक मोड़ पर पहुंच चुके हैं। पूर्व सांसद मानवेंद्र सिंह जसोल भाजपा छोड़कर कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं, तो वहीं भाजपा से कैलाश चौधरी चुनावी मैदान में है। तो वहीं भाजपा के कैलाश चौधरी के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे, हनुमान बेनीवाल सहित कई बड़े नेता चुनावी जनसभाएं कर चुके हैं। एवं शनिवार को फिल्म अभिनेता सन्नी देओल भी रोड शो करने के लिए बाड़मेर आ रहे हैं। दूसरी ओर हाल ही में बाड़मेर से सांसद कर्नल सोनाराम चौधरी ने कांग्रेस में जाने से इनकार करते हुए राष्ट्रहित में भाजपा के साथ ही रहने की घोषणा के साथ ही कांग्रेस को तगड़ा झटका लगा है। भाजपा के कैलाश चौधरी युवा व बायतू विधानसभा में करवाए गए विकास कार्यों के बलबूते एवं स्टार प्रचारकों तथा मोदी लहर पर सवार नजर आ रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जनसभा के बाद से माहौल में काफी ज्यादा बदलाव नजर आ रहा है। वहीं दूसरी ओर राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के सुप्रीमो हनुमान बेनीवाल एवं भाजपा नेता अरुण चतुर्वेदी भी शुक्रवार को बाड़मेर जैसलमेर लोकसभा क्षेत्र के चौहटन एवं बायतू में जनसभाएं कर भारतीय जनता पार्टी को वोट देने की अपील की। नागौर से लोकसभा के एनडीए प्रत्याशी व रालोप के सुप्रीमो हनुमान बेनीवाल ने अपने संबोधन में कहा कि पीएम मोदी की तरह उसकी भी आदत है कि अगर उन्हें कोई छेड़ता है तो वे उन्हें छोड़ते नहीं हैं। वहीं हनुमान बेनीवाल ने कहा कि मैं मंत्री नहीं संतरी बनकर राजस्थान के किसान, युवा एवं गरीबों की सेवा करने के लिए आया हूं एवं मोदी से प्रभावित होकर भाजपा के साथ मैंने रालोपा का गठबंधन किया है। देश के प्रधानमंत्री मोदी से पाक भी घबराया हुआ है। बेनीवाल ने सीएम अशोक गहलोत पर निशाना साधते हुए कहा कि अपने बेटे के लिए उन्होंने पूरी राजस्थान सरकार जोधपुर में लगा दी है। भाजपा नेता अरुण चतुर्वेदी ने कहा कि देश हित में जनता ने मोदी को प्रधानमंत्री बनाने का मानस बना लिया है। भाजपा प्रत्याशी कैलाश चौधरी ने कहा कि मैं आपकी हर तकलीफ में साथ दूंगा।
हमारे साथ जोड़ना है। इसे नागौर की सीट छोड़ी तो स्थिति बहुत खराब हो गई थी, बहुत परेशान थे। मुझे दिन में 3 फोन करते थे, हनुमान जी मारे नुकसान मत कर मगर नहीं करूंगा, हेमाराम जी नहीं करूंगा, आप निश्चिंत रहो। अब लोगों को कहते घूम रहे कि थारो मुख्यमंत्री कट गयो, आपका मुख्यमंत्री तो यही है, 45 साल उम्र है, अभी तो विरोधियों की छाती पे 40 साल तक मूंग दलूंगा, ये तय कर लो। उन सबको मैं उठा के उनको पैक करके और जगह ले जाके पटक दूंगा। इस चीज का भी ध्यान रखना भाइयों। ये वो लोग हैं जो सत्ता के लिए कहीं भी जा सकते हैं और गर्ज होती है तो किसी को भी अपना बाप बना लेते हैं और गर्ज मिटती है तो ये गहलोत के गुणगान करते हैं। इसलिए इन लोगों से भी सावधान रहना। हनुमान तो वो लड़ाका है।